Christmas tree कैसे बनाना है आपको बहुत ही शानदार तरीके से, ठीक है। सबसे पहले ये दो आपको लाइनें खींच लेनी है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर एक दो तीन, ठीक। इसके बाद एक दो तीन चार और ये पाँच, ओके। आगे चलेंगे, जब पाँच हो जाने के बाद आपको सात कर लेना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब इन सातों में से आपको किस तरह से डिजाइन करना है वो देखिए। सबसे पहले सिंपल ये फर्स्ट डिजाइन होगी हमारी, ओके। नेक्स्ट आपको इस तरह से कर लेना है, ठीक है। अगले डिजाइन को आपको यहाँ से उठा के ये सेम आपको इसी तरह से डिजाइन को सेट कर लेना है। इसी तरह के आपको डिजाइन को लेके आगे चलना, ओके। अब ये सात बार लिखे थे, अब इस बार हम यहाँ पर नौ बार काउंट करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ये हमारी फाइनल डिजाइन होगी। इसके बाद हम यहाँ पर कोई ड्रॉ नहीं करेंगे। ये हमारा जो तो कंप्लीट एक ट्री बन चुका है। अब इसको एक और डिजाइन कर सकते हैं छोटी छोटी। ये ये वाली डिजाइन अगर आपको पसंद आए तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी स्पेशल मैंने यहाँ पर आपके लिए बताई है, अगर आपको ठीक लगे तो कर लीजिएगा, नहीं तो आप सिंपल भी कर सकते हैं, ओके। ये जो तो सिंपल डिजाइन है भी, ठीक है। अब इसमें आपको ये पेड़ की कटिंग कर लेनी है इस तरह से। ये आपका एक सिंपल ट्री बन चुका है। ये हमारा फर्स्ट डिजाइन था, ठीक है। इसको आप सजा किस तरह सकते हैं, तो सजाने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पर स्टार कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा स्टार हो गया। देन आपको यहाँ पर ये आप इस तरह से गोले नामक फुलझड़ी यहाँ लगा सकते हैं। ये इन सब में लगा लीजिएगा इस तरह से। ये जो खाली खाली आपको दिखाई पड़ रहे हैं इन सब में आपको छोटे छोटे गोले सेट कर लेने हैं, ठीक। इन सब में ऐसे ही आपकी ताकि सजावट आपकी अच्छी हो जाए, ओके। चलिए, ये आपका तो फर्स्ट डिजाइन हो गया। अब सेकंड डिजाइन को देख लेते हैं। सेकंड डिजाइन काफी सरल है। सबसे पहले आपको दो डंडे ऐसे खींच लेने हैं। एक थोड़ा सा कोशिश करिएगा कि आपके डंडे एक जैसे खींचे और उन डंडों के बीच में जो दूरी हो बराबर होनी चाहिए, ठीक है। ये आपका जो पेड़ की डिजाइन है ये इस तरह से, ये आपका क्या हो जाएगा, जमीन हो जाएगा यानी स्पेस। और हम यहाँ पर छोटा सा ये कंप्लीट कर लेंगे, ठीक। ये हमारा सबसे पहले छोटा पिरामिड बनाएंगे। ये हमारा जो तो फर्स्ट पिरामिड होगा। फर्स्ट पिरामिड में आपको क्या कर लेना है, स्टार जो है तो यहीं पर बना लेना है, स्टार बनाने के लिए आपको दिक्कत हो रही हो थोड़ा सा इस तरह का डिजाइन बना के आप इस तरह से भी बना सकते हैं, या फिर ना बने तो कोई टेंशन नहीं, आपको सिंपली इस तरह के भी गोली रख के हम अपनी डिजाइन को कंप्लीट कर लेंगे। देन आपको क्या कर लेना है, सिंपल एक लाइन इससे बड़ी, फिर एक लाइन इससे और बड़ी करेंगे, फिर एक लाइन इससे और बड़ी कर लेंगे और लास्ट वाली लाइन सबसे बड़ी कर लेंगे। ठीक, क्या करना है, ये वाली लाइन को यहाँ से मैच करिए, ये करेंगे। अब इस लाइन को यहाँ से टच करो, ये टच हो जाएगा। इस लाइन को यहाँ से करेंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा। ये लाइन हमारी लास्ट वाली यहाँ से कंप्लीट करेंगे। इस तरह से आपका एक पिरामिड बन सकता है, जिसमें आपको ये छोटे-छोटे गोले यहाँ पे कर लेने हैं। ये गोलों से हमारी जो तो ट्री की सजावट कंप्लीट हो जाएगी। ये आप इस तरह से क्रिसमस का ट्री जो है तो बड़ी आसानी से बना सकते हैं और काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। आप कलर अपने हिसाब से कर लेंगे, ठीक है। कलर के लिए आपको स्वयं का चॉइस करना है। ये आपकी मैं सेकंड जो तो सेकंड ड्राइंग थी, आप देख सकते हैं, ठीक है। थर्ड में आप देख सकते हैं किस तरह से बनाना है, तो थर्ड देखते हैं, ठीक है। सिंपल सबसे पहले हम यहाँ पर लाइनिंग करेंगे, ये फर्स्ट लाइन हो जाएगी, फिर इससे थोड़ा सा छोटी लाइन लेंगे, ठीक है, ये हो जाएगी। फिर इससे भी छोटी लाइन लेंगे, फिर इससे भी छोटी लाइन ले लेंगे हम यहाँ पर, और ये हमारी हो जाएगी सबसे छोटी लाइन, ठीक। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम ऊपर वाली लाइन को बना लेंगे। ये क्या हो गया, हमारा ट्री बन चुका है ऊपर वाले में। ऊपर में आपको यहाँ पर इस बार केवल और केवल गोला बना लेना, ओके। इस तरह के गोले आप बनाते चलेंगे और इसमें इस बार थोड़ा चेंजेस करेंगे। ये, ये जो आप संरचना यहाँ पर देख रहे हैं, इसी तरह से आपको संरचना यहाँ पर बनाते हुए चलना है, जो कि आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग। और ये लास्ट वाली में इस तरह से फिट करते हैं, ये आप यहाँ पर गोले बनाते चलेंगे, ठीक। इस तरह से आपकी पूरी संरचना बन जाएगी और ये हो जाएगा आपका पूरा का पूरा एक Christmas tree, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये आपको पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट कर लेंगे, ठीक है। इसकी सजावट की बात कर लें तो सजावट में इस तरह की आप कोई संरचना बना सकते हैं, जो कि आपको देखने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट लगेगी, ठीक। ये हमारी होता थर्ड संरचना है Christmas tree की। चलिए और एक संरचना देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है और काफ़ी अच्छी आपको लग सकती है। उस संरचना के बारे में देखते हैं। संरचना में कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। ये आपको यूं करके इस तरह से बनाना है।
ये देख रहे हैं आप, इसी तरह की संरचना आपको बिल्कुल बनाते हुए चलना है। ये संरचना आपकी पिरामिड के लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है, ठीक है। ये जो आप मैं बना रहा हूँ ये संरचना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छी डिजाइन हो सकती है, ठीक। इस तरह से आप अपनी संरचना को एक लास्ट मकसद देंगे और ये आपका पूरा का पूरा जो Christmas tree है बेहतरीन तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। ये हमारा जो तो Christmas tree देख सकते हैं, काफी डिजाइनिंग दिख रहा है और काफी लेटेस्ट भी है, ठीक। अगर आप इस तरह का बनाएंगे तो सबसे खूबसूरत दिखेगा। आप इसको सजा भी सकते हैं अपने हिसाब से, सजाने के तरीके आपके ऊपर हैं कि आप इसको किस तरह से सजा सकते हैं। आप इसमें कलर स्वयं से करेंगे या फिर किस माध्यम से करेंगे, आपका डिसीजन हो सकता है। मैंने यहाँ पर काफ़ी अच्छी कोशिश की है ताकि आपका जो Christmas tree है सबसे अलग दिखे, ठीक। आप इस तरह से बनाइए, काफ़ी अच्छा भी लगेगा, ठीक है। ये इसमें सजाने के तरीके और भी हो सकते हैं, आप यहाँ पर भूलना नहीं है, आपको ये गोले बना सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा। बाकी की संरचना ऊपर की दो छोड़ दीजिएगा, बाकी नीचे आपको यहाँ पर गोले बना लेने हैं, ठीक। या आप लाइटिंग भी कर सकते हैं, लाइटिंग के लिए स्पेस है तो यहाँ पर कुछ और संरचनाएं आप इस तरह की जोड़ सकते हैं, जो स्पेस यहाँ पर दिख रहा है तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगने लगेगा, ठीक है। ये हमारी जो तो फोर्थ संरचना थी जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकती थी, ठीक। चलिए लास्ट देखेंगे फिफ्थ संरचना जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और काफी सरल भी है। इसमें क्या करना है आपको, सिंपली एक कटआउट लेना है इस तरह का, ये कटआउट करेंगे, यहाँ पर कटआउट कर लेना है, कटआउट करते चलेंगे, कम से कम हमको पांच कटआउट कर लेने। पांच कटआउट के बाद इस लास्ट कटआउट को इस तरह से आप कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा स्पेस कंप्लीट रूप से बन जाएगा। स्पेस कंप्लीट होने के बाद आपको सिंपली ये संरचना घुमा के यू कर लेनी है, इस संरचना को घुमाकर इस तरह से, ठीक है। अब अगली संरचना को हम यहाँ से पकड़ के यूं घुमाएंगे और इस संरचना को इस तरह से, इस तरह से आप कोशिश करिएगा तो आपका जो डायग्राम है काफी अच्छा बनेगा, ठीक है। ये संरचना आप फिर यूं घुमाएंगे और इस तरह से पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे, ठीक। ये जो Christmas tree है काफी इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट है, ठीक है। ये मैंने काफी मेहनत के बाद आपके लिए बनाया है जो कि आपके इंटरेस्टिंग हो सकता है, ठीक। ये फिर आप लास्ट में यूं घुमा करके इस तरह से इसको कैप में बंद कर देंगे और यहाँ पर आप बड़ी आसानी से यहाँ पर स्टार बना सकते हैं, या ना बने तो आप कुछ डिजाइन इस तरह से कर लीजिएगा, या फिर जैसे मैंने यहाँ पर बनाई है इसी डिजाइन के ऊपर आप यहाँ पर गोले रख सकते हैं, या फिर इस तरह से पुनः आप इसको डिजाइन को कंप्लीट कर लीजिएगा। इन डिजाइनों के बीच में इस तरह का जो स्पेस बन रहा है, इन स्पेसों को आप इस तरह भी सेट कर सकते हैं ताकि ये देखने में एक कप के आकार की लगे। जैसे आपको कप सजाना आता है उसी तरह से आप इस पर कप को बैठा सकते हैं।
इस तरह से आपकी पूरी जो तो एक संरचना कंप्लीट हो जाएगी। ठीक, ये हमारी लास्ट थी जिसमें आपको पूरी तरह से समझ सकते हैं। अगर और इंटरेस्टिंग लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, कमेंट कीजिएगा तो हम और आपके लिए Christmas tree की डिजाइन लेके आएंगे जो कि आपके लिए काफी यूजफुल हो सकती है। तो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।